खुशी। Sonu और Monu नाम के दो भाई थे। वह दोनों साथ में खूब खेलते, साथ में पढ़ाई करते, बहुत मस्ती भी करते थे और कभी-कभी साथ में खूब लड़ाई भी करते थे। एक दिन दोनों अपने घर के पास में खेल रहे थे, तभी उन्हें कुछ आवाज़ सुनाई दी। तब उन्होंने देखा बिल्ली की माँ कहीं गई थी। दोनों बिल्ली के बच्चे अकेले थे, उन्हें भूख लग रही थी, इसीलिए खूब रो रहे थे। तब Sonu Monu जल्दी से भागकर अपने घर गए और अपनी दादी माँ को बुलाकर लाए। तब दादी माँ ने देखा दोनों बिल्ली के बच्चे भूखे थे। दादी माँ ने उन दोनों बिल्ली के बच्चों को खाना खिलाया और दोनों बिल्ली के बच्चों को एक एक कटोरी दूध भी पिलाया। अब बिल्ली के बच्चों की भूख शांत हो गई और वह दोनों आपस में खेलने लगे और उन्हें देखकर Sonu और Monu खुशी से बोले, बिल्ली बच गई। दादी माँ ने Sonu और Monu को शाबाशी दी और गले से लगा लिया। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है, दूसरों की भलाई करने से खुशी मिलती है। हमें सबकी मदद करनी चाहिए। धन्यवाद।